Hey guys, welcome to my channel. आज का ये वीडियो होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग, क्योंकि हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में Rice Water की, Rice Water के इफेक्ट, Rice Water के साइड इफेक्ट, साथ ही साथ Rice Water बनाने का तरीका और उसको यूज करने का सही तरीका। तो बहुत ढेर सारी बातें करेंगे हम अपने इस वीडियो में Rice Water को लेकर के। तो इस वीडियो को देखिएगा पूरा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज फटाफट से जाके उसको कर लीजिएगा सब्सक्राइब।
Rice Water की प्रॉपर्टीज़ की बात की जाए तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में मिनरल्स और विटामिन्स पाए जाते हैं। वहीं अगर इसकी बेनिफिट्स की बात की जाए तो इससे हमारे हेयर बहुत अच्छे ग्रो करते हैं, हमारे हेयर बहुत शाइनी दिखते हैं, डैंड्रफ फ्री हो जाते हैं, स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं, साथ ही साथ उन्हें बहुत अच्छा नरिशमेंट भी मिलता है।
बहुत से लोग इसे अपने, अ, हेयर के साथ साथ अपने स्किन पे भी अप्लाई करते हैं। इससे स्किन भी बहुत अच्छी ग्लो करने लगती है, बहुत अच्छा उसका इफेक्ट और रिजल्ट निकल के आता है। किसी और वीडियो में मैं स्किन पे भी इसका यूज जरूर बताऊँ। Rice Water को बनाने का सही तरीका और इस्तेमाल करने का सही तरीका, ये दोनों ही बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए यहाँ पे दिखाती हूँ मैं आपको एक छोटा सा वीडियो।
तो यहाँ पे देखिए मैंने आधा कप के करीब चावल ले लिया है। ये चावल साधारण सा चावल है जो हम रेगुलर यूज़ करते हैं वो चावल है, पर आप कोई भी चावल यूज़ कर सकते हैं इस Rice Water के लिए। बस आपको सिर्फ इस बात का ध्यान रखना है कि ये चावल ऑर्गेनिक होना चाहिए। और ये हाफ़ कप के करीब चावल है। तो अब यहाँ पे मैं इसे एक बार पानी से अच्छे से वॉश करने जा रही हूँ। तो वॉश करने से क्या हो जाएगा कि इसकी जो भी गंदगियाँ हैं या जो भी इसमें अनवांटेड चीज़ें हैं वो वहाँ से हट जाएंगी। तो मैंने यहाँ पे इसको हल्के हल्के हाथ से यहाँ पे वॉश कर लिया है। देखिए धी हल्के हाथ से ही करना है क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा रगड़ के वॉश करने की ज़रूरत नहीं है। और बस ये धीरे धीरे से ये वॉश हो गया है। और अब मैं इस पानी को यहाँ पे डिस्कार्ड कर ले रही हूँ। अब इस साफ़ चावल में मैं जो है पानी डाल करके इसको सोक कर दूँगी। तो सोक करने के लिए मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। और अब हम इसे एक घंटे के लिए ढक के रख देंगे। तो यहाँ पे एक घंटे के बाद हमें इस तरह का Rice Water मिलता है। अब हम यहाँ पे राइस को थोड़ा दबा दबा करके तोड़ लेंगे। हमारे पास अगर बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है तो हम इस पानी को छान करके किसी स्प्रेयर बॉटल में डाल करके इस्तेमाल कर लेंगे, हमें इससे भी अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। तो ये हो गया हमारा मेथड नंबर वन। जबकि मेथड नंबर टू के लिए हम इसी पानी को रात भर के लिए छोड़ देंगे ताकि वो फर्मेंट हो जाए। फर्मेंट करने के लिए हमें इसे फ्रिज में नहीं रखना है। ये देखिए, ये हमारा ओवरनाइट वाटर है। इसका कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है। इसके अंदर से थोड़ी फर्मेंटेशन वाली स्मेल आने लगी है। अब इस पानी को हम एक साफ बाउल में छान लेंगे। सादे पानी के मुकाबले फर्मेंटेड पानी को ज़्यादा अच्छा माना जाता है क्योंकि इसके अंदर एक फिटेरा नाम का ईस्ट डेवलप हो जाता है जो कि बालों को सफ़ेद होने से रोकता है। साथ ही साथ ये पीएच लेवल को भी बैलेंस करता है। अब इस फर्मेंटेड Rice Water को हम एक स्प्रेयर बॉटल में फिल कर लेंगे और उसके बाद ये यूज़ करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो अब हम इसे यूज़ करेंगे।
तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे ये दिखा दूँ कि देखिए मेरे हेयर में कितनी ज़्यादा शाइनिंग है और मैंने यहाँ पे किसी भी तरह के इफ़ेक्ट का यूज़ नहीं किया है। Rice Water को यूज़ करने से पहले आपको अपने बालों को अच्छी तरीके से सुलझा लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पे अपने बालों को दो पार्ट में करके धीरे-धीरे से अच्छी तरीके से सुलझा रही हूँ ताकि इसके अंदर के जो भी उलझने हैं, जो भी गांठें हैं, वो पूरी तरह से स्मूथ हो जाएं और ये वाटर अप्लाई करने में हमें आसानी हो। देखिए मेरे हेयर यहाँ पे थोड़े-थोड़े से आपको स्ट्रेट भी नज़र आएंगे। तो अब बस मैंने यहाँ पे ये अपना स्प्रेयर बॉटल ले लिया है। अब मैं अपने इस Rice Water का इस्तेमाल अपने हेयर पे करने वाली हूँ। अगर आपके पास स्प्रेयर बॉटल नहीं है तो आप किसी साधारण मग में भी इस पानी को डाल करके अपने बालों पे इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं Rice Water को अपनी जड़ों में अच्छी तरीके से लगा रही हूँ, साथ ही साथ मैं उसे अपने हेयर की लंबाई में भी यूज़ कर रही हूँ। इससे Rice Water मेरे हेयर पे बहुत अच्छी तरीके से अप्लाई हो जाएगा। बीच-बीच पे मैं यहाँ पे कोम का यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे मैं अपने बालों को थोड़ा सा कोम की हेल्प से वापस से स्ट्रेट करने की कोशिश कर रही हूँ। Rice Water यूज़ करते समय अगर आप कोम को इस तरह से यूज़ करते जाएंगे तो इससे आपके बाल धीरे-धीरे से स्ट्रेट भी होने लग जाएंगे और साथ ही साथ ये वाटर आपके हेयर में बहुत अच्छी तरीके से अप्लाई हो जाएगा। Rice Water जब तक आपके बालों में अच्छी तरीके से ना लग जाए तब तक इस स्टेप को आपको दोहराते रहना है। अगर आपके बालों में डैंड्रफ की प्रॉब्लम है तो आप Rice Water में एक से डेढ़ चम्मच वाइट विनेगर ऐड कर दें, इससे आपके डैंड्रफ की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। अब Rice Water अप्लाई करने के आधे घंटे के बाद अपने बालों को वॉश कर लेना है। मिलती हूँ वॉश करने के बाद।
यहाँ पे मैं बात लेके अभी भी आई हूँ। मैं अपने बालों को हाथ से थोड़ा सा सुलझाने की कोशिश कर रही हूँ। मैं गीले बालों में कंघी बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, लेकिन अब आपको दिखाना है तो यहाँ पे थोड़ा बहुत मुझे कंघी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं अपने बालों को बहुत आराम से सुलझाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि वो टूटे ना। बालों को थोड़ा सीधा भी करती जा रही हूँ। इस वाटर का इस्तेमाल करने से आपके बाल धीरे-धीरे स्ट्रेट होने लग जाते हैं। देखिए मैंने हाथों से इसको सीधा कर लिया है। अब आपको मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ कि मेरे बालों में कितनी शाइन आ गई है। मिलती हूँ आपसे बाल ड्राई होने के बाद।
यहाँ पे मेरे बाल अच्छे तरीके से ड्राई हो चुके हैं। अब आप यहाँ पे देखिए कि थोड़े-थोड़े से मेरे बाल स्ट्रेट हो गए हैं, इसमें एक अच्छी सी शाइन आ चुकी है। इस थेरेपी को यूज़ करने के पहले मेरे बाल बहुत ही बुरी तरीके से ख़राब हो चुके थे। मैंने इस थेरेपी को यूज़ करना शुरू किया तो धीरे ही धीरे सही, लेकिन हाँ मुझे थोड़े-थोड़े से रिज़ल्ट अच्छे आने शुरू हो गए हैं। यहाँ पे मेरे बाल देखिए आप, एक भी बाल मेरा आपको यहाँ पे सफ़ेद नहीं दिखेगा, मेरे बाल काले होने लगे हैं, शाइनी होने लगे हैं और ग्रोथ की बात की जाए तो मेरे बालों में अच्छी ग्रोथ भी नज़र आने लगी है। लॉन्ग हेयर मेरे नहीं हैं, मेरे शॉर्ट हेयर हैं, लेकिन मैं इसके रिज़ल्ट से काफ़ी हैप्पी हूँ। मैं अपने बालों को बिल्कुल भी नहीं बांधूंगी क्योंकि अगर मुझे अपने बालों को स्ट्रेट रखना है तो मुझे इसे बांधना नहीं है। देखिए मेरे बाल कितने अच्छी तरीके से दिख रहे हैं। उंगलियों की सहायता से मैं अपने बालों को थोड़ा मैनेज करने की कोशिश कर रही हूँ। अगर मैं आपको थोड़ा पास से दिखाऊं तो देखिए मेरे हेयर पास से कुछ इस तरह से नज़र आ रहे हैं।
मेरे बालों में हल्की हल्की सी आपको शाइन नज़र आ रही है। देखिए यहाँ पे भी मेरे बालों में आपको हल्की हल्की सी शाइन नज़र आ रही है। देखिए इस तरह से मेरे बालों में शाइन नज़र आ रही है और मेरे बाल काफ़ी सीधे दिखाई दे रहे हैं। Rice water से जुड़ी अगर कोई भी क्वेरीज हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा और अगर वीडियो आपको ज़रा सा भी अच्छा लगे तो दीजिएगा मुझे एक लाइक। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.